अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। Welcome है आप सबका रीदास किचन में। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही आसान और जल्दी से बन जाने वाली रेसिपी लेके आई हूँ। इस रेसिपी का नेम है bhuna hua keema. ये इतनी जल्दी और आसानी से बन जाता है और टेस्ट में उससे भी ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो आसान सा keema बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बड़े साइज़ का प्रेशर कुकर लिया है। इसके अंदर मैंने 2 glass पानी के डाले हैं और पानी जो रेगुलर ग्लास होता है उसी से नाप के आप डाल सकते हैं। और अब इसके अंदर 1 किलो keema गया है। keema जो है हाथ से बना हुआ है और ये मटन का keema है, आप गाय का भी keema यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर 1 टीस्पून Salt ऐड होगा, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बाद में आप पूरा कर लें, पहले ज़्यादा ना डालें। और अब यहाँ पे जो है मैंने 3 बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, उसे रफली कट करके इसके अंदर डाल दिया। आप किसी भी शेप में कट कर लें। 3 लार्ज साइज़ के हमें प्याज चाहिए। और यहाँ पे अब मैंने एक अदर टमाटर लिया, ये बड़े साइज़ का था, यानी लार्ज आपने एक टमाटो लेना है, उसको जी उसको भी छिलके के साथ कट करके डाल दें। और अब इसके अंदर जो मसाले हमें चाहिए, यहाँ पे मैंने वन एंड हाफ टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर लिया, यानी एक चाय वन एक चाय का चम्मच और आधा चाय का चम्मच। और 1 टीस्पून सूखे धनिया का पाउडर लिया, यानी पिसा हुआ सूखा धनिया, यानी 1 चाय का चम्मच। और यहाँ पे 1 टीस्पून ही हल्दी पाउडर लिया, यानी कि 1 चाय का चम्मच हल्दी पाउडर। और अब इसके अंदर 1 चम्मच ज़ीरा जाएगा, यानी 1 चाय का चम्मच। और यही सब मसाले हमें चाहिए। और अब बस हम इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके अलावा आपने कोई इसमें अपनी तरफ से एडिशन नहीं करनी, जो रेसिपी मैं बता रही हूँ उसे एज it is follow करें। और अब इसे जो है हम वेट लगा देंगे पूरे 12 मिनट के लिए। मीडियम हाई फ्लेम ऑन करेंगे और इसे 12 मिनट के लिए वेट लगा देंगे। 12 से 13 मिनट भी हो सकते हैं, लेकिन कम टाइम के लिए वेट ना लगाइएगा और फ्लेम मीडियम हाई होनी चाहिए। तो अब यहाँ पे जो है पूरे 12 मिनट हो चुके हैं, इसकी जो वेट है उसे खोल देंगे। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तकरीबन 30% के करीब अभी सिर्फ keema जो है हमारा तैयार हुआ है। अब इसके अंदर Oil जाएगा। Oil जो है मैंने यहाँ पे आधा cup लिया है। आधा cup, अगर आप ज़्यादा Oil पसंद करते हैं तो आप फिर अपने हिसाब से डालें। आधा cup Oil इस रेसिपी के हिसाब से परफेक्ट है। और अब बस इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम यहाँ पे मीडियम हाई रखनी है आपने। और ये देखिए आप लोग देख सकते हैं अभी कुछ भी इसमें मिक्स नहीं हुआ, प्याज टमाटर वगैरह सब कुछ ऐसे ही है। तो अब यहाँ पे इसके अंदर मैंने आधा cup लहसुन अदरक की पेस्ट डाली है। अगर आप जो है कुंडी में लहसुन अदरक बनाते हैं तो आप 4 टू 5 टेबल स्पून डालें और क्वांटिटी जो मैं आपको बता रही हूँ उसी हिसाब से डालें, फिर ही टेस्ट परफेक्ट आएगा। कम नहीं आपने डालना लहसुन अदरक, फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अब यहाँ पे जो है मैंने 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया था, उसे इस तरह से बारीक बारीक काट के डाल दिया। अगर आप नहीं डालना चाहते, आपको नहीं पसंद तो ना डालें, ये ऑप्शनल है, हमें पसंद है तो हमने डाल दिया है। अब इसको दोबारा से हम जो है वेट लगा देंगे मीडियम हाई फ्लेम पर 8 से 9 मिनट के लिए आपने इसे वेट लगा देना है। पूरे 9 मिनट बाद मैंने इसका वेट खोल दिया। आप लोग देख सकते हैं तकरीबन 50% जो है हमारा keema तैयार हो गया। अब जो इसमें पानी है हमने उसे खुश्क करना है, यानी कीमे को भुनना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे हाई फ्लेम पर कीमे को भुन रही हूँ। इसे इतना भुनना है कि जब तक इसका जो पानी अच्छे से खुश्क ना हो जाए और ये Oil ना छोड़ दे।
तकरीबन इस प्रोसेस में सात से आठ मिनट आपको लग सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए हाफ जो है तकरीबन 80 परसेंट कीमा यहाँ पे तैयार हो गया। अब इसके अंदर मैंने वन टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर डाला है, one and half teaspoon Garam masala का पाउडर। आप काली मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको मिर्चें कम पसंद है तो आप फिर कम डालें, ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डालें। वैसे जो रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ मिर्चें इसमें बहुत अच्छी खासी होती हैं। तो अब इसके अंदर वन टीस्पून ज़ीरा जाएगा। ज़ीरा ऑप्शनल है, नहीं डालना चाहते तो ना डालें। बस अब इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा और पकाएंगे ताकि अच्छे तरीके से जो है कीमा भुन जाए। जितनी अच्छी भुनाई होगी उतना ही अच्छा सालन बनेगा। यहाँ पे पूरे आठ मिनट हो चुके हैं और ये देखिए तकरीबन ऑयल इसने छोड़ दिया और कीमा अच्छे से भुन भी गया। इसके अंदर अब आधी गुट्टी मैंने धनिया की डाली है। धनिया जो है मैंने अच्छे तरीके से धो के उसे इसी तरह डाल दिया। अगर आप काट के डालना चाहते हैं तो काट के भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे जो है हरी मिर्च ली है मैंने तीन से चार, ये ऑप्शनल है, नहीं डालना चाहते तो ना डालें, इससे फ्लेवर एक अच्छा आ जाता है इसलिए मैंने डाला है। तो अब हमारा कीमा तैयार है। अब हम फाइनली कीमे को डिश आउट करेंगे। आप लोग देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त ये लग रहा है, कितने अच्छे से हमने इसकी भुनाई की है। सालन का कलर चेक करें कितना ज़बरदस्त है। सालन को देखते ही पता चल जाता है कि उसका टेस्ट कैसा होगा, आपको अंदाज़ा तो हो ही गया होगा। और अब इसके ऊपर मैं गार्निशिंग के लिए धनिया और हरी मिर्चें डाल रही हूँ। इससे देखिए कितनी ज़बरदस्त इसकी लुक आई है। और अब इसे जो है इंजॉय करें आप लोग, इसे डिश आउट करेंगे। अब ये देखें आपके सामने जो है मैं इसे टेस्ट करके भी आपको दिखाऊँगी। बहुत ही ज़बरदस्त था इस कीमे का टेस्ट, हर चीज़ इक्वल होती है। मेरी मामा की स्पेशल रेसिपी है, हमारे घर तो ये बहुत बनता है और सबको बहुत पसंद है। अगर आप बनाएंगे तो आपकी फैमिली का भी ये फेवरेट हो जाएगा और वो कहेंगे आप लोग रोज़ ही बनाएं। तो बहुत ही इजी और रेसिपी सिंपल है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाजमी लाइक करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आपको कोई रेसिपी की वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।